हेलो स्टूदेंट्स में यूनिट 4 पढ़ेंगे एक्सराइज 4.2 कम्प्लीट देबल दी भी है इसे हमें कम्प्लीट करना है तो कैसे करेंगे इसमें क्या करना है 10 more than 100 less than 100 more than 100 less than जैसे कोई भी डिजिट हो जैसे डिजिट है हमारी डिजिट हमारी 426 अब इसमें ये लिखा है 100 more than 100 more than का मतलब 100 plus करना है इसमें 100 more than का मतलब होता है 100 plus करना है more than ज्यादा तो 100 plus करना है और 100 less than means 100 minus करना है तो कैसे जैसे ये डिजिट दिये 426 तो क्या करेंगे पहले क्या दिया 100 more than तो इसमें 100 next कर दिए 100 less than अब less than करेंगे तो क्या करेंगे माइनस कितने 10 जितने दिये उतने माइनस करेंगे 10 दिए तो 10 करेंगे 6 तो 0 जाएंगे कितने बचेंगे 6,는 2 बन जाएंगे कितने बचेंगे 4 का 4 तो कितना हो गया हमारा less than में 416 तो लिख देंगे 416 अब next क्या दिया है 400 more than अब जो ये digit है हमारी 426 उसमें अब हमको 100 प्लस करना है तो कैसे करेंगे 426 प्लस 100 तो 6 to 5 क्या बन गी हमारी दूसरी डिजिट 226 अब लिखा है 100 less than तो जो हमारी value है 426 में 100 माइनस कर देंगे तो क्या गी हमारी value 336 इसी तरह से ये सारे sums solve करना है ठीक है एक मैं बता देती हूं और फिर आप खुद कर लेना क्या दिया है जैसे ये 226 दिया है पहला जैसे जो दिया है क्या value है 216 दियो ही है ये हमारी value है तो हम है 100 10 10 more than करना है फिर plus करना है 110 फिर 100 plus करना है फिर 100 less करना है ठीक है इस तरह से मैंने इसको plus करके कर दिया है तो क्या करेंगे क्या दिया है 100 देख वे जाए देख मार फिर से बताते हूं क्या value हमारी 216 value है तो क्या लिखा है 10 more than तो 10 more than में क्या करेंगे value में 10 plus कर देगे 6, 2 तो क्या अगे हमारी value 226 अब लिखा है 10 less than अब 10 इसमें less कर देगे 6, 0 क्या आगे हमारी value 206 तो यहाँ पर 206 और यह लिखी भी 206 अब 100 more than लिखा है तो more than करेंगे plus आएगा more than करेंगे तो plus आएगा तो क्या होगा 6, 1, 3 तो क्या आगे हमाई 316 यह आगे 316 यहा लिख दी अब 100 less than तो 100 less करेंगे इसमें less का मतला minus 6 मिसे 0 जाएंगे 6, 1 मिसे 0 1 तो क्या आगे हमारा 116 तो हमारी दूच्टी value आगे 116 यह हो गया इस तरह से यह लिखा है यहां मैंने explain कर दिया है इसी तरह से यह पूरी exercise solve करना है ओके